आज हमारा टॉपिक है बैंकिंग। बैंकिंग में हम पढ़ेंगे कि इसके मीनिंग क्या है, इसके टाइप्स क्या है और इसके फंक्शन्स क्या है। सबस्टे पहले हम देखते हैं मीनिंग ओफ बैंकिंग। ए बैंक is a financial institution which accepts deposit, pays, interest on predefined rates. Clear checks makes long and often acts as an intermediary in financial transactions. It also provides other financial services to its customer. पैंक क्या होता है? एक फैंशल इंस्टिटिशन होता है, जो क्या करता है? हमारा जो deposit होता है, हमारी जो जमा होती है, उसको accept करने का काम करता है. हमें interest pay करता है, उसके उपर आप लोग देखते हो कि आप बैंक में अपने accounts कुलवाते हो, आपको पता है कि आप करी types के accounts कुलवाते हो, जैसे कि आप लोगो कि आपे current account होता है, saving accounts होता है, तो आप जब उनमें क्या करते हो, अपना पैसा जमा करते हो, तो उसके बदले में आपको क्या मिलता है, rate of interest मिलता है, आप अपने जो checks होते हैं, उनको clear कराने का काम भी कहां से करते हैं, बैंक से करते हैं, जो हमारे loan होते हैं, gold loan हो सकता है, वो आप लोगों का land loan हो सकता है, वो आपका education loan हो सकता है, कोई भी etc. loan जो होते हैं, वो loan हमें कहां से मिलते हैं, बै करता है बैंक करता है मूंकि it also provides other financial services to its customer और इसके अलावा ये अपनी जो customer होते हैं उनको other financial services भी provide करने का काम करते हैं तो सबसे पहले कर हम बात करें बैंक की तो बैंक शर्द हमारा क्या है काफी पुराना का शब्द है इस शब्द की जो उत्पति इतली की बैंकों या बैंकर्स या बैंक kूओ से होगा है इस संधर में कहा जा सकता है कि इपली के सराफा या समाहाजन बजारों में बेंचों पर बैठकर अपने लेन-लेन के वियापार की जाते थे तता उनमे से किसी वियापार का बंद हो जाने अर्थात ऐस उफल हो जाने पर उसकी बेंच को तोड़ दिया जाता था हम हुएं कहती है है ट्रांजिक्शन करते थे तर ट्रांजिक्शन क्या होते थे यह हमारे एकफल हो जाते है तो हम क्या करते थे जो वैंच होदी थी उसको तोड़ दिया जाता था तता उनमी से किसी प्रकार का व्यापार बंद हो जाने पर तत ऐसा फ़ल हो जाने पर बेंक्रप्ट शब्द की उत्पत्य हुई है आप आज कर देखते होंगे एक बेंक्रप्ट बड़ यूद होता है वो वैसे अकर हम नॉर्मली बात करें तो कोई वेक्ति क्या होता है जब अपनी जो सर्विसीज होती है उनको क्या कर पाता है पेड नहीं कर पाता है तो उस कंडिशन में मालनी जे उसने किसी से लॉन लिया है उस लॉन को पेड नहीं कर पाया है तो उसको क्या करता है बैंक्रप्ट भोसित कर दिया जाता है ठीक है तो ये सारी चीज़े इसके लिए बहुत जादे जरूरी है जो में देखने के लिए मिलती है फिर क्या है एक अन्य विचारधारा के अनसार इटली में जो व्यापार घरे प्रारंभिक बैंकिंग का कारी करते थे के नाम से भी चानते हैं बैंकिंग में आप देखते हो कि बहुत सारी सर्विसेज मिलती है जैसे कि आप लोग डिपॉजिट में एपडी कराते है जो फिक्स डिपॉजिट होती है ठीक है उसके बदले में आपको जो आप पे इंट्रेस्ट मिलता है वो डिपॉजिट आपका क्या होता है जो आप सेविंग एकाउंट होता है आप लोग अपरन्ट एकाउंट होता है उससे ज़्यादा इंट्रेस्ट मिलता है तो बैंक आपको क्या करता है बहुत सारी facilities provide कराता है, lawn provide कराता है, कि कि ये सारे काड़ी किसके होते हैं, bank के होते हैं, कुछ विद्वारों ने कहा है कि bank shabd की उत्पत्पी, जर्मनी भाषा का एक सब्द है, bank shabd से हुए, जिसका अर्थ क्या होता है, संयोग इसकर, joint stock से होती है, बसुत है, bank shabd बहुत से व्यक्तियों द्वारा 31 किये गई, एक सामुनी कोस्ता धोटक होता है, इस परकार हम क्या कहते हैं, बैंकिंग में हम बहुत सारी चीज़ीं हमें देखने के लिए मुझे हैं, जिसके द्वारा हमें क्या होता है, बहुत सारे benefits होते हैं, अब हम क्या पढ़ेंगे, definitions हैं कुछे, उसमें क्या है, सबसे पहले जो definition है, वो किल्ले की है, according to किल्ले, bank is an establishment which makes to individual such advance of money as may be required and safely made and to which individually invest money when not required by them for you. क्या कहते हैं जो हमारे किल्ले हैं, क्योंकि अलग-अलब writers क्या होते हैं, इसको अलग-अलब ऐसे, bank एक ऐसी संस्ता है, एक ऐसा organization है, जो हमारी क्या होता है, safety जो होती है, उसको धिहान में रखते हुए, ऐसी जो कुछ वेक्ति होते हैं, ऐसे कुछ persons होते हैं, जिनकी उन्हें क्या होती है, नीड होती है, तो bank क्या होता है, एक ऐसी organization, एक ऐसी संस्ता है, जो ऐसे वेक्तियों को, जो money होती है, वो उधार देते हैं, जिन्हें उनकी आविश्चता होती है, जैसे कि जो बच्चे पढ़ते हैं, उनकी इतनी income नहीं होती, उनके फादर की, कि वो क्या कर सके, वो अच्छी education दे रा सके, तो bank उनको क्या करता है, education loan provide करता है, जो हमारे farmers होते हैं, farmers के पास इतना पैसन यह है, कि वो अपनी खेटी को आगी बहार सके, ठीक है, तो bank क्या करता है, बहुत सारे loan provide करते का कारी करता है, तो इन्होंने बताए कि bank एक ऐसी संसा है, जो सुरक्षा का धिहान रखते हुए, ऐसे विक्तियों को मुद्रवधार देती है, जिने उनकी आवश्रक्ता होती है, तो जिनके पास विक्तियों द्वारा अपनी अत्रिक्त मुद्रा जमा की जाती है, यह परिभाशा अप्रिक्षा कर स्वेश्ट है, क्योंकि इसमें bank को द्वारा जमा करने के साथ साथ, जिन देने के कारियों का भूले कि आगया, bank को जमा को भी सुरक्ता ही है, कहते हैं ना कि deposit करना क्या होता है कि सबसे मेन काम होता है पर deposit के साथ लॉन प्रोवाइड करना भी एक बेंक का बहुत जरूरी काम है क्योंकि जिस विक्ति को नहीं होती है तो बैंक फिर लॉन प्रोवाइड करने का काम करते हैं किन्तो आधुनिक बैंक के कारिये इतने व्यापक है कि उन्हें इन दो कारियों तक सिविधी नहीं रखा दोगता पर आज कर अगर हम करें बैंक के बहल यही दो कारिये नहीं करता है इसके अलावा बहुत सारे कारी करता है जैसे कि आप लोग को ट्रंदिक्शन के लिए आप देखते हो डेडिट कार्ड डेविट कार्ड यह सारी चीजे आपको कहां से मिलती है बैंक एन फ्टी जो होता है आपका फंस ट्रंसफर जिसको कहते हैं वो सारे काम कौन करता है के वाइसी यह सारी फैसिलिटी हमाएं बैंक के दौरा ही प्रोवाइट की जा दिया तो बैंक कर सकते हैं नेर वे दिफाइन हीं कर सकते तो उसके लिए हमें क्या हो सकता है एक बहुत ज्यादे बड़ी मात्रह में इसको हमेंडिफाइन करना है ठीक है तो आपको यह वहालब करना है फिर हमारे एक बाइंटर से अगर हम बात करते हैं कि हमारे जो है इंगलेंड के एक बिल्स ऑफ एक्षेंज एक्ट आया उसमें क्या बताया कि बैंकर इंक्रूर्स एनिबडी ऑफ पर्सन वेदर इंकर्प्टिड और नॉट वो कैरी ओन दा बिजनिस ऑफ बैंकिंग यह क्या करता है हमारे हाँ पे? 1982 में एक डेφेनिशन्स आई कि कोई भी वेक्ती सम्हून हो सकता है वो एक ग्रूप में हो सकता है या इंडिविज हली हो सकता है ठीक है तो कोई भी वेक्ती सम्हून जो बैंकिंग का वेफ साएक परना चाता हो चाहे वह क्या उस समय में लितो या नहीं है वह भी क्या होता है बैंकिंग के अंतरगत ही आता है फिर अगर हम बात करते हैं हमारा सेक्शन 5 है प्राउथर प्राउथर का नाम आपने सुनाव एकनोमिक में बहुत जाले फेमस है हमारे राउथर प्राउथर ने अपनी मRAD करते हैं यह क्या प्राउथर ने अपनी डेफिनिशन में क्या इस यह क्या उन चाहते हैं कि बैंकिर महसा क्या है कि एक हम क्या सकते हैं нев Guitar definition नहीं क्योंकि है, हमें क्या कर सकता है, money के साथ का, हमारे credit के transactions करने का काम भी कौन करता है, हमारा banking sector ही करता है, फिर अगर हम बात करते हैं, भारती बैंकिंग अधिनियम, 1949, इसकी जो धारा है, इसकी अनुसार banking company है, जो क्या करती है, banking को कारे करती है, अधिनियम की धारा 5 वैंकिंग banking से आशे है, रिंड देने अत्वा, विनियोचन के लिए जन्ता से जमाप्राफ करना है, रिंड देने से है, और investment के लिए क्या है, जन्ता से जमाप्राफ करना है, जिसे मांग अत्वा किसी अन्य प्रतार की आगे द्वारा भी किया रह सकता है, इसको मांग के द्वारा भी आया और उस इंट्रस्ट के द्वारा देखो अब उसने उसको लोन दिया तो लोन देने के बदले में वो उसको क्या देगा प्रिंसीपल देगा प्रिंसीपल के साथ साथ वो उसको इंट्रस्ट भी पेड़ करेगा तो जब उसने उसको प्रिंसीपल दिया और उसकी साथ साथ आप एक तरीके से वो क्या होती है बढ़नी स्टार्ट हो जाती है थेंक यू आज के लिए कहीं